हेलो, क्या आप तप्ती घर्में के लिए अपनी छट के लिए कूल टाइल ढूट रहे हैं? कूल टाइल का उपयोग हम छट को ठंधा रखने के लिए करते हैं साथ-साथ घर के अंदर का तापमान भी कम गरता है सही कूल टाइल का पहचान कैसे करें? आज हम आपको इस वीडियो के माद्यम से बताएंगे कूल टाइल में पानी सोखने की छमता कम होने चाहिए आईए हम एक एक्सपरिमेंट करते हैं जैसा आप देख सकते हैं हम दो टाइल लिए ओरियंट बेल की कूल टाइल और साथ साथ में हमने एक साधार कमपनी का कूल टाइल लिया है अब हम दो जार में पचास-पचास एमेल पानी लेंगे जिसमें 20-20 एमेल दोनों टाइलों के बीच में डालेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं हमने बराबर मात्रा में पानी डाला दोनों टाइलों के रहे हैं एक साधारन टाइल है जो पानी को जल्दी जल्दी सोक रही है दूसरा ओरियंट वेल की टाइल से जो पानी को अपजर्ब नहीं कर रही है अब हम कुछ दिर इंतिजार करेंगे फिर टाइल को फलट करके देखेंगे आप देख पा रहे हैं कि ओरियंट टाइल पानी को कम अपजर्ब की है और साथ साथ सर्फिस के ऊपर कोई मार्क नहीं है पानी का दूसरी ये सधारन टाइल है जो पानी को पूर्ण अपजर्ब कर गई है और इसमें टाइल के ऊपर पूरी पानी का मार्क आई है इस तरह हम असपस्ट पहचान सकते हैं कि कूल टाइल की क्वालिटी अच्छी है या बुरी है अच्छी कमपनी की टाइल में वाटर अबजर्बेशन की मात्रा जो है वो कम होती है जैसा कि ओरियंट वे टाइल में क्लियर हुआ देख करके इसमें मार्क बिल्कुल कुछ भी समझ में नहीं आया और सधारन टाइल में असपस्ट समझ में आया इस प्रकार आप सही कूल टाइल की पहचान घर पे आसानी से कर सकते हैं